नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कामिका EKADASHI के बारे में, क्योंकि कामिका EKADASHI जो होती है वह सावन के महीने में ही आती है और यूं कहा जाता है कि कामिका EKADASHI पर भगवान शिव और भगवान विष्णु का दोनों का ही एक साथ संपुट लगा रहता है और यही वजह है कि कामिका EKADASHI पर शीघ्र अति शीघ्र मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। और ऐसे में इस EKADASHI को बिल्कुल भी यूं ही खाली नहीं जाने देना चाहिए, क्योंकि हर एक व्यक्ति यही चाहता है कि उसकी मनोकामना शीघ्र अति शीघ्र पूरी हो, क्योंकि जीवन में आगे बढ़ने के लिए मनोकामनाओं का पूर्ति होते रहना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो इस वीडियो में हम विस्तार से आपको बताएंगे कि कामिका EKADASHI पर कौन-कौन सी चीज़ों को आपको करना है। जल्दी से वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय श्री भगवान विष्णु अवश्य ही लिख दें। तो दोस्तों, सबसे पहली चीज़ तो आपको ये बता दें कि इस बार कामिका EKADASHI गुरुवार के दिन पड़ रही है और गुरुवार पर पड़ने की वजह से यह इतनी शक्तिशाली हो गई है, खासकर कि उन लोगों के लिए जिनका गुरु ग्रह कमजोर है। गुरु ग्रह अगर किसी व्यक्ति का कमजोर होता है तो ऐसे में अगर किसी व्यक्ति के विवाह की उम्र भी हो गई है तो उसका विवाह नहीं हो पाता है, और अगर विवाह हो भी जाता है तो इतना ज़्यादा लड़ाई झगड़े उसके घर में होते हैं कि वह ये सोचने लग जाता है कि शादी करके ही बिल्कुल गलती कर दी है। उनके घर में गृह कलेश होता रहता है, आर्थिक संकट उन्हें घेर लेते हैं। तो जिन लोगों की शादी नहीं हो पाती है या फिर शादी के बाद बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े उनके घर में होते रहते हैं, तो आप तुरंत समझ जाएं कि गुरु ग्रह आपका कमज़ोर है। ठीक इसी प्रकार अगर आपका कोई व्यापार है और आप बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, आपकी कोई नौकरी है जहां पर आपको हमेशा परेशान किया जाता है, प्रमोशन नहीं मिल पाता है, तो भी आप समझ जाएं कि आपका गुरु ग्रह कमज़ोर है। और इस बार कामिका EKADASHI पर कुछ खास चीज़ों को करके आप इन सारी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। तो सबसे पहली समस्या पर आते हैं कि जिन लोगों की शादी नहीं हो पा रही है या फिर शादी के बाद बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े उनके घर में होते हैं, तो जिन लोगों की शादी नहीं हो पाती है तो आप एक कार्य को कामिका EKADASHI पर कर सकते हैं कि जितनी आपकी लंबाई है उतनी लंबाई का एक पीला धागा आप ले लें, बस उस पर 108 गांठ आप लगा दें और हर एक गांठ पर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः mantra का जाप कर दें। ऐसा करने से जो आपके विवाह में बंधन हैं वो सारे खुल जाते हैं, सारे टूट जाते हैं और शीघ्र विवाह के इससे योग बनते हैं। ऐसा करने के पश्चात ये भी ध्यान रखें कि इस धागे को आपको केले के वृक्ष पर बांधकर केले के वृक्ष पर जल चढ़ाकर आना है और अपनी मनोकामनाओं को बोलना है। दूसरी समस्या ये है कि जिन लोगों की शादी हो जाती है और शादी के बाद उनके घर में लड़ाई झगड़ा बहुत ज़्यादा अधिक होता है, यानी कि गृह कलेश बहुत ज़्यादा अधिक बना ही रहता है, तो ऐसे में आप दो कार्य कर सकते हैं कि पति के लिए लाल धागा और पत्नी के लिए पीला धागा लेकर दोनों को आपस में लपेटकर, ये भी आपको ध्यान रखना है कि जितनी हाइट पति की है, जितनी हाइट पत्नी की है, दोनों की हाइट के अनुसार ही आपको धागा लेना है और धागा लेने के बाद उनको आपस में लपेट देना है और 108 गांठ लगानी है। अब हर एक गांठ पर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करना है और जाप करने के पश्चात सेम आपको केले के पेड़ पर इस धागे को बांध कर आना है। 108 परिक्रमा केले के वृक्ष की करनी है और इस प्रकार कामना आपको करनी है कि घर में जो ग्रह कलेश चल रहा है वह समाप्त हो जाए, आपके घर में सुख समृद्धि बनी रहे। इस प्रकार बोलकर या फिर जो भी आपकी मनोकामनाएं हों, जो भी आपकी इच्छाएं हों, वो सारी चीज़ें आप बोल सकते हैं। इस प्रकार बोलने के बाद केले के पेड़ पर एक लोटा जल आप अवश्य ही चढ़ा कर आएं। इस प्रकार करने से, और ये भी बात ध्यान रखें कि कामिका एकादशी पर व्रत करने से स्थायी लक्ष्मी का वास घर में बना रहता है। जिन लोगों के घर में धन तो आता है लेकिन फिजूल खर्च इतना ज़्यादा होता है कि धन बिल्कुल टिक ही नहीं पाता है, रुक ही नहीं पाता है, यानी कि इस प्रकार समस्या हो जाती है कि घर में बिल्कुल बरकत ही नहीं हो पाती है और हमेशा ही घर में कुछ ना कुछ संकट चलता ही रहता है। बहुत ज़्यादा धन आने के बावजूद भी हमेशा ही परेशान सा रहना पड़ता है। तो ऐसे में अपने घर में जो आपका तुलसी का पौधा है उसकी 108 परिक्रमा करना बिल्कुल भी ना भूलें और ख़ास करके तुलसी के पौधे में शालिग्राम को अवश्य ही स्थापित करके रखा करें, क्योंकि तुलसी के पौधे के साथ अगर शालिग्राम ही स्थापित नहीं है तो आप खुद ही सोचिए भगवान विष्णु तो वहाँ पर स्थापित ही नहीं है, तो कैसे आखिर उस घर में स्थायी लक्ष्मी का वास बन सकता है। तो ये बात भी आपको ध्यान रखनी है कि अगर आप अपने घर में तुलसी के पौधे में शालिग्राम को नहीं रखते हैं तो अवश्य रख दें और 108 परिक्रमा एकादशी पर अवश्य ही किया करें। इससे घर में स्थायी लक्ष्मी का वास बना रहता है और आर्थिक संकट टल जाते हैं। ठीक इसी प्रकार अगर कामिका एकादशी का व्रत आप रख सकते हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि यह संपूर्ण मनोकामनाओं की पूर्ति करने वाली एकादशी माना जाता है। अगर शत्रु आपको बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं, आर्थिक संकट के साथ साथ स्थायी लक्ष्मी का वास भी घर में नहीं बनता है, तो आप किसी भी विष्णु भगवान के मंदिर में जाएं, कामिका एकादशी के दिन जाएं और वहां पर मौजूद पीपल वृक्ष जो होता है, या फिर अगर आपके घर के आसपास पीपल का वृक्ष नहीं है या फिर मंदिर में भी नहीं है तो आप कहीं पर और देख सकते हैं। पीपल का वृक्ष जहां पर आपको मिल जाए वहां पर जल चढ़ाने के पश्चात 108 परिक्रमा कामिका एकादशी के दिन अगर आप कर लेते हैं तो इससे आर्थिक संकट टलता है, शत्रु शांत हो जाते हैं, पितरों का साथ प्राप्त होता है। अगर पितृ किसी व्यक्ति के बिल्कुल भी उसके साथ ना हो तो ऐसे व्यक्ति को शत्रु घेर लेते हैं। और वहीं दूसरी ओर अगर पितरों का साथ प्राप्त हो जाए तो वह ढाल की तरह कार्य करते हैं, कोई भी शत्रु उस व्यक्ति को बिल्कुल भी परेशान नहीं कर पाता है। और खास करके जो सावन में पड़ने वाली एकादशी होती है, जो कामिका एकादशी जिसे कहा जाता है, उस एकादशी पर पीपल वृक्ष की अगर परिक्रमा कर ली जाए तो इससे शनि ग्रह, राहु केतु ग्रह भी बलवान होता है। जिन लोगों के जीवन में इस प्रकार की समस्याएं होती हैं कि वे खुद के ही शत्रु बन जाते हैं, क्योंकि आप देखेंगे अगर ध्यान से तो कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि अपने खुद के ही शत्रु बन जाते हैं। जैसे कि कुछ लोग आलस बहुत ज़्यादा करते हैं, तो आप ये सोचिए कि आलस भी तो खुद का ही एक शत्रु होता है। या फिर जिन लोगों का काम में बिल्कुल भी ध्यान नहीं लगता है, काम तो वह करना चाहते हैं, बहुत सारी चीज़ों को करना चाहते हैं, लेकिन जब ध्यान ही नहीं लगता है तो आखिर वह कर क्या सकते हैं। तो ऐसे में पीपल वृक्ष की परिक्रमा 108 कामिका एकादशी के दिन बिल्कुल भी करना आप ना भूलें। पीपल वृक्ष की परिक्रमा करने से बहुत सारे ग्रह तो ठीक हो ही जाते हैं और स्थायी लक्ष्मी का वास भी बनता है। अगर कामिका एकादशी के दिन किसी मंदिर में तुलसी के पौधे का दान दिया जाता है, क्योंकि अगर किसी मंदिर में तुलसी के पौधा लगा दिया जाए तो वहाँ पर इतनी अच्छी तरह से वह फलता और फूलता है और इसी के साथ ये भी निर्धारित हो जाता है कि जिस व्यक्ति ने उसे लगाया है उसके जीवन की सफलताएं बिल्कुल फलती और फूलती ही चली जाती हैं। तो कामिका एकादशी पर किसी भी भगवान विष्णु के मंदिर में, किसी भी लक्ष्मी माता के मंदिर में एक तुलसी का पौधा खरीद कर लेकर जाएं। इस बात का ध्यान रखें कि यह आपको खरीद कर ही लेकर जाना है, क्योंकि कुछ लोग ऐसा करते हैं कि घर में ही जो मौजूद छोटे से तुलसी के पौधे उनके लगे रहते हैं उन्हीं को लगा कर आ जाते हैं। तो ऐसा आपको नहीं करना है, यानी कि अपनी लक्ष्मी का प्रयोग आपको करना है, कहीं से जाकर आपको खरीदना है और तुलसी का पौधा विष्णु भगवान के और माता लक्ष्मी के मंदिर में लगा कर आना है। और इस बात का भी ध्यान रखना है कि हर एकादशी पर आप उस पौधे को देखने जाया करें और उस पौधे का आशीर्वाद लेकर अपनी संपूर्ण मनोकामनाएं उस पौधे के सामने बोला करें। ऐसा करने से शीघ्र अति शीघ्र मनोकामनाएं बहुत तेजी से पूरी हो जाती हैं और स्थायी लक्ष्मी का वास उस घर में बना रहता है। ये बात आप जान लें कि जिस घर में स्थायी लक्ष्मी का वास नहीं होता है वहाँ पर तो बरकत ही नहीं हो पाती है, क्योंकि अगर बरकत ही नहीं होगी तो वहाँ पर चाहे कितना ही धन क्यों ना आ जाए, हमेशा ही फिजूल खर्च वहाँ पर बना रहता है। जैसे कि आप ये नोटिस करेंगे कि जब भी आपके घर में धन आता है, कहीं से कमाई आ जाती है, तो एकदम से खर्चे बहुत ज़्यादा अपने आप इकट्ठा होने लग जाते हैं। कोई बीमार पड़ जाता है, कभी फीस भरनी पड़ जाती है, यानी कि कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ निकल कर आ ही जाता है, जिससे फिजूल खर्च काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये जितनी भी चीज़ें हमने आपको बताई हैं ये स्थायी लक्ष्मी के वास के लिए अति उत्तम और महत्वपूर्ण मानी जाती हैं। ठीक इसी प्रकार सबसे आखिरी और सबसे महत्वपूर्ण प्रयोग जो हम आपको बताते हैं कामिका एकादशी पर आपको करना ये है कि आपके घर में जितना भी सोना चांदी या तिजोरी में जितना धन आप रखते हैं, ये भगवान विष्णु को, माता लक्ष्मी को एकादशी के दिन अवश्य ही व्रत रखते हुए चढ़ाया करें और चढ़ाने के पश्चात अगले दिन इस सारे धन को इकट्ठा करके एक पीले कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में वापस रख दिया करें। ऐसा करने से स्थायी लक्ष्मी का वास उस तिजोरी में बन जाता है और कभी भी आर्थिक संकट उस घर पर नहीं आता है। जिस घर में इस प्रकार तिजोरी में भगवान विष्णु को चढ़ा हुआ धन रखा जाता है वहां पर तो स्थायी लक्ष्मी को होना ही पड़ता है, आना ही पड़ता है। कामिका एकादशी इस बार 13 जुलाई को है, तो इन सारी चीज़ों को आप अवश्य ही करें, यानी कि गुरुवार को ही है। इस वीडियो को दूसरे लोगों के साथ भी अवश्य शेयर कर दें, जिससे सभी लोग इस जानकारी का लाभ उठाएं, आपके गुड कर्मास बढ़ सकें और अच्छे कर्म आपके जीवन में आ सकें, क्योंकि इससे भी संपूर्ण मनोकामनाएं शीघ्र अतिशीघ्र पूरी हो जाती हैं। तो आज के लिए केवल इतना ही। अगले वीडियो में मिलते हैं। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।